Hello everyone, welcome to Evergreen study. तो आज के वीडियो के अंदर हम क्लास सेवन्थ की Geography का Chapter 4 Air करने वाले हैं। तो चलते हैं अपने चैप्टर की ओर। तो आपके चैप्टर स्टार्ट होते ही आपका टॉपिक आता है एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर क्या होता है? जैसे कि आपने फर्स्ट चैप्टर इन्वायरमेंट में रीड किया था, इन्वायरमेंट के अंदर चार चीज़ें होती हैं। हमारा लिथोस्फेयर जो कि लैंड पोर्शन कहलाया जाता है, हाइड्रोस्फेयर हमारा वाटर कहलाया जाता है, और उसमें आपने रीड किया था एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर क्या होता है? जो एयर होती है, थिन लेयर होती है हमारी एयर की, उसी को ही एटमॉस्फेयर बोला जाता है। और इन तीनों को बनता है हमारा बायोस्फीयर, क्योंकि इस बायोस्फीयर क्या होता है, ह्यूमन बींग्स जहाँ रहते हैं ये तीनों चीज़ उन्हें मिलती हैं, उसे बायोस्फीयर। तो आपको आइडिया हो गया होगा कि एटमॉस्फेयर क्या होता है, एयर होती है उसको एटमॉस्फेयर बोला जाता है। एयर के साथ साथ क्या होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं। तो ये एटमॉस्फेयर क्या है हमारे चैप्टर के अंदर, तो वो रीड करते हैं पहले। क्या होता है, हमारा अर्थ होता है, अर्थ है, अर्थ के यहाँ पर क्या होता है, सराउंडिंग में एटमॉस्फेयर होता है। ये जो एयर की एक लेयर होती है उसी को क्या बोला जाता है, एटमॉस्फेयर बोला जाता है। अर्थ के सराउंडिंग में क्या है, एटमॉस्फेयर की एक लेयर होती है। ये एटमॉस्फेयर जो ये एयर की हमारे सर्कल में मैं बना रही हूँ, ये क्यों होती है, ये लेयर क्यों होती है? क्योंकि जो सन होता है हमें डायरेक्ट हीट देता है। हीट देगा तो क्या होगा, हमारे अर्थ पे वो हीट डायरेक्ट पड़ेगी और जिससे कि क्या हो जाएगा, हम जल जाएँगे। लेकिन हमारे अर्थ के सराउंडिंग में क्या है, ये एटमॉस्फेयर लेयर होती है जिसे हमें बचाती है। किससे बचाती है? अर्थ के जो सन के जो हीट देता हमें, बिल्कुल डायरेक्ट हीट देगी तो हम जल जाएँगे, इसलिए ये हमें बचाती है, डायरेक्ट हीट से बचाती है अर्थ को। An atmosphere is a layer of air, air की एक लेयर होती है सराउंडिंग आवर प्लेनेट अर्थ, जो कि अर्थ के प्लेनेट के आसपास होती है, सराउंडिंग में होती है, चारों ओर होती है। All living beings on the earth depend on the atmosphere for their survival. मैंने, मैंने आपको क्या बताया, ये अर्थ के क्या होते हैं, सराउंडिंग में होता है। सराउंडिंग में होगा तो जो सन है उसे डायरेक्ट हीट देगा, उसे हमें बचाएगा, और बचाएगा तो क्या है, हमारी जो कंडीशन है वो हमारे एटमॉस्फेयर वो क्या कर रहा है, हमारे यहाँ पर जीवन लायक कर रहा है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट होता है। It is the mass of air that has made the temperature of earth liveable. क्या बोल रहा है कि यहाँ पर कंडीशन करता है, ये अर्थ है, अर्थ के सराउंड में एटमॉस्फेयर लेयर है, इसे मैं प्रोटेक्ट कर रहा है सन से, जो डायरेक्ट हीट मिलेगा और इससे हमारे जीवन लायक कंडीशन हो जाएगी। नहीं तो क्या होगा, हमारा ये क्या है, हमारे क्या है, बहुत सारे प्लेनेट होते हैं सोलर सिस्टम में, और बीच में क्या होता है, सेंटर में सन होता है, और सभी प्लेनेट क्या है इसके रिवॉल्व ऐसे घूमते हैं, तो हमारा अर्थ भी ऐसे घूमता है। तो क्या होता है, जब हमारी ये डायरेक्ट हीट है यहाँ पर आ जाएगा तो क्या होगा, एक साइड ही डायरेक्ट हीट, और जो ये वाला पोर्शन यहाँ तो हीट ही नहीं पहुँच रही, जो रात के समय होता है। तो इस समय क्या होगा, दिन के समय तो हम क्या हो जाएंगे, बेक हो जाएंगे, बिल्कुल जलने लग जाएंगे, और रात के समय जो इस साइड वाला पोर्शन होता है, रात के समय क्या होता है, हम बिल्कुल फ्रोजन ठंड से पड़ जाएंगे। वहीं सुबह क्या होगा, ये वाला पोर्शन यहाँ पर आ जाएगा, आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसको हीट लग रही है, लेकिन पीछे वाला पोर्शन फिर दोबारा से फ्रोजन हो जाएगा। तो इससे हमें कौन बचाता है, हमारे एटमॉस्फेयर लेयर होती है इसके सराउंडिंग में, जिसमें कि वो हीट है एब्जॉर्ब कर लेता है और उसके पूरे सराउंडिंग में थोड़ी थोड़ी हीट पहुँचा देता है। इसलिए हमें हमारी कंडीशन यहाँ पर लिवेबल हो पाती है। जो हमारी एटमॉस्फेरिक लेयर होती है बहुत सारी गैसेस से बनी होती है, बहुत सारी एयर बहुत सारी गैसेस से बनकर बनी होती है। ये गैसेस कौन सी कौन सी है, अब इन्हें रीड करते हैं। In the atmosphere nitrogen, oxygen are found in the bulk quantity. जो हमारे एटमॉस्फेयर में क्या होता है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है वो बहुत ज़्यादा होता है as compare to other gases. सबसे ज़्यादा मात्रा में होती है नाइट्रोजन, दूसरे नंबर पे आती है हमारी ऑक्सीजन, ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होती है। फिर अदर जो गैसेस होते हैं जो लेस क्वांटिटी में होती है वो है carbohydrates, helium, ozone, argon, hydrogen, ये बिल्कुल कम मात्रा में पाई जाती है, लेकिन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ये बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारी इन्वायरमेंट में पाई जाती हैं। Apart from these gases, in gases के अलावा एटमॉस्फेयर में क्या होता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उनसे भी क्या एटमॉस्फेयर बनता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो ज़्यादा मात्रा में गैस होती है वो होती है nitrogen. Nitrogen is the most plenty gas in the air. कितनी परसेंट होती है ये? सेवेंटी एट हंड्रेड में से ये क्या हमारी गैसेज है, जिसमें कि क्या होता है जो हमारे यहाँ पर सेवेंटी एट परसेंट क्या होती है नाइट्रोजन होते हैं, ये इतना पोर्शन क्या होता है नाइट्रोजन का होता है। फिर इतना ट्वेंटी वन पोर्शन क्या होता है ऑक्सीजन का होता है। और ये कुछ गैसेज है ये जैसे आर्गन, कार्बोहाइड्रेट, हाइड्रोजन, ये मात्रा में होती है, कम कम मात्रा में होती है। तो सबसे पहले हमारी गैस आती है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन क्या होता है, ये असेंशियल असेंशियल होती है हमारे प्लांट्स के लिए। ये हमारी जो गैस है नाइट्रोजन, ये प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा असेंशियल होती है। They can not take nitrogen direct direct from the air. ये एयर से वैसे डायरेक्ट तो नहीं ले सकते कि जैसे ह्यूमन बींग्स है, ह्यूमन बींग्स के अंदर भी तो थोड़ी बहुत मात्रा में नाइट्रोजन चला जाता है जब वो ऑक्सीजन लेते हैं। जैसे हम हैं, हम थोड़ी बहुत मात्रा में हमारे अंदर क्या है नाइट्रोजन चले जाता है, लेकिन क्या होता है प्लांट है उन्हें खुद नहीं ले सकते ह्यूमन बींग्स की तरह सांस लेके, तो वो कैसे लेते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं सोइल के अंदर प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि ये प्लांट है हमारा, प्लांट के अंदर कुछ कुछ कीड़े मकोड़े होते हैं सोइल के अंदर और इनकी रूट के अंदर होते हैं, तो इनसे वो सांस लेते हैं ना, तो उनसे उनको मिल जाता है। Bacteria that live in the soil and root of the some plant, जो सम प्लांट के कुछ प्लांट्स के अंदर होते हैं, take nitrogen from the air and change in the form of the, और फिर ये चेंज कर लेते हैं इनकी फॉर्म को और ये प्लांट है इनको यूज़ कर लेते हैं। अब हमारी सेकेंड गैस आती है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन मैंने बताया था ट्वेंटी वन परसेंट होती है।
Humans and animals take oxygen from the air as they breathe. Human beings कैसे ऑक्सीजन लेते हैं? जब प्लांट होते हैं, जो ग्रीन प्लांट होते हैं, जब अपना खाना बनाते हैं, किसकी हेल्प से बनाते हैं? वो सनलाइट की हेल्प से बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से बनाते हैं, क्लोरोफिल की हेल्प से बनाते हैं, हाइड्रोजन की हेल्प से बनाते हैं। तो ऐसी हेल्प से वो अपना खाना बनाते हैं, इसी को फोटोसिंथेसिस बोला जाता है। तो ग्रीन प्लांट अपना खाना बनाते हैं, तब क्या होता है, वो क्या रिलीज करते हैं? रिलीज करते हैं वो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन, और क्या ले लेते हैं? CO2। CO2 ने कब कैसे मिलेगी? जैसे ह्यूमन बींग्स होते हैं, ये सांस लेते हैं तो CO2 छोड़ते हैं ना, तो उनसे वो CO2 ले लेते हैं और हमें क्या मिल जाती है? ऑक्सीजन मिल जाती है। जैसे ये ग्रीन प्लांट हमें ऑक्सीजन दे रहे हैं और CO2 human beings दे रहे हैं, इससे क्या बैलेंस बना हुआ है हमारे एटमॉस्फेयर में। In this in this way oxygen content in the air remain constant. इस प्रकार से बैलेंस, ह्यूमन बींग्स क्या दे रहे हैं? CO2 दे रहे हैं और ऑक्सीजन क्या प्लांट हमें ऑक्सीजन दे रहे हैं, तो ये बैलेंस बना रहता है। तो ये बैलेंस कभी टूट भी सकता है। कैसे अब बोलोगे कैसे टूट सकता है? जैसे ह्यूमन बींग्स है, इसी पेड़ को काट दे तो क्या ये बैलेंस खराब हो जाएगा? तो इससे क्या है, ये बैलेंस कई बार खराब हो जाता है और इससे खराब होगा तो क्या होगा, हमारे एटमॉस्फेयर में जो CO2 की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि प्लांट तो ऑक्सीजन नहीं दे रहे, अब CO2 की मात्रा ज़्यादा तो क्या हो जाएगा, एक CO2 की खूबी होती है, CO2 carbon dioxide की खूबी होती है क्या, वो हीट ज़्यादा जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है। जैसे सन से उसको हीट मिल रही है, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। एब्जॉर्ब करने से क्या होगा, वो हीट ही हीट हो जाएगी हमारे एटमॉस्फेयर में, और जो अंटार्कटिका में जो गै वो होती है हमारी ग्लेशियर होती है, बर्फ़ होती है, वो पिघलने लग जाएगी। पिघलेगी तो क्या हो जाएगी, बाढ़ आने लग जाएगी, और कुछ एरिया में बाढ़ नहीं आके क्या हो जाएगा, सूखापन आ जाएगा, इससे भी लोगों की डेथ हो जाएगी। अब हमारी जो तीसरी गैस है वो CO2 है, carbon dioxide. Carbon dioxide is the another important gas. ये कुछ अदर जो इंपॉर्टेंट गैस होती है जो कि बिल्कुल कम मात्रा में होती है हमारे एटमॉस्फेयर में। Green plant use carbon dioxide to make their food and release oxygen. जब अपना खाना बनाते हैं तो मैंने पहले भी बताया, जो अपना खाना बनाते हैं वो क्या ले लेते हैं, CO2 ले लेते हैं एटमॉस्फेयर, जो कि ह्यूमन बींग्स छोड़ते हैं। एंड क्या रिलीज करते हैं, क्या छोड़ते हैं अपना खाना बनाते वक्त, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। ह्यूमन और एनिमल्स रिलीज CO2, और ह्यूमन और एनिमल्स क्या छोड़ते हैं, CO2, carbon dioxide छोड़ते हैं। The amount of carbon dioxide release by humans और animals seem to equal to the amount use by the plant which make the perfect balance. ये परफेक्ट बैलेंस बना और रहता है। ये ये हमें ऑक्सीजन दे रहे हैं और हम क्या दे रहे हैं, CO2 दे रहे हैं, तो इससे क्या है, हमारे एटमॉस्फेयर में बैलेंस बना रहता है। तो मैंने बताया था ये बैलेंस कब बिगड़ सकता है, जब हम इस चीज़ों को, जैसे कि हम क्या करेंगे, व्हीकल्स वगैरह होते हैं हमारे, उनमें क्या है, हम फ्यूजल फ्यूल को जला के, व्हीकल्स को चला के, भीड़ वाले इलाका होता है वहाँ पर हम इकट्ठा बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो CO2 की मात्रा बढ़ जाती है। लेकिन प्लांट नहीं है वहाँ पर तो CO2 की मात्रा बढ़ जाती है। इससे क्या है, हमारे यहाँ पर बाढ़ आने लग जाती है, ड्रोथ हो जाता है, सूखापन आ जाता है, या फिर हमारी बर्फ़ पिघलने लग जाती है। तो कई प्रकार के में फिनोमिना देखने को मिलते हैं।
तो अब मैं बोल रही हूँ ग्रीन ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं। ग्रीन हाउस गैसेस क्या होते हैं? आपने कभी देखा है जो प्लांट की कोई मौसम नहीं होता लेकिन हमें वो सब्जी मिल जाती है। तो ग्रीन हाउस गैसेस एक कांच के गिलास होते हैं जिनमें कि हमें सब्जियाँ मिलती हैं। तो इन सब्जियाँ कैसे बनती है? ये हीट होती है, ये मैंने बताया था सी ओ टू होती है इनके अंदर। क्या होती है? सी ओ टू। और सी ओ टू की खूबी होती है कि वो हीट को एब्जॉर्ब, तो एक कंच के गिलास क्या एब्जॉर्ब करिए हीट, और इनसे वो बिन मौसम की सब्जी बन रही है। ये हमारे लिए अच्छा भी है, सी ओ टू एब्जॉर्ब करिए क्योंकि हमारे यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर बना रहेगा, नहीं तो ठंडी हो जाएगी ज़्यादा। लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में सी ओ टू होगी और कम मात्रा में ऑक्सीजन तो ह्यूमन बींग्स तो रह ही नहीं पाएंगे और अदर प्लेनेट की तरह हमारे यहाँ पर भी कोई भी लिविंग कंडीशन नहीं होगी। तो हमें ये मात्रा को अच्छी तरीके से कैसे बना सकते हैं? जैसे कि हम कोई भी पेड़ काट रहे हैं, हमें ज़रूरत है भाई पेपर बनाना है या फिर हमें लकड़ी की ज़रूरत है हमारे घर में चूल्हे वगैरह के लिए, तो हम क्या कर सकते हैं, उसकी जगह एक पेड़ काट के उसकी जगह एक नया पेड़ लगा सकते हैं, जिससे कि ये बैलेंस बना रहता है। तो हमने अदर अदर गैसेस तो देख ली एटमॉस्फेयर में, तो हमारे एटमॉस्फेयर में वो जो स्ट्रक्चर होता है एटमॉस्फेयर में हमने इनको डिवाइड कर रख, रखा है कि एक लेयर, दो लेयर, तीन लाइन, चार लेयर, पांच लेयर, इसमें हमने डिवाइड कर रखा है। यहाँ पर इस एटमॉस्फेयर में ये होता है, इस वाली लेयर में ये होता है, इस वाली लेयर में ये, इस वाली लेयर में, तो अलग अलग जो जो लेयर होती है हमारे एटमॉस्फेयर में उनका काम अलग अलग होता है। तो हमारे एटमॉस्फेयर में पाँच लेयर होती हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर होती है। जिसमें से फर्स्ट जो लेयर होती है वो ट्रोपोस्फेयर होती है। ट्रोपोस्फेयर क्या होते हैं, जो हमारा सबसे पहली लेयर होती है, सबसे पहली लेयर जहाँ पर ह्यूमन बींग्स है, हम खड़े हैं फिलहाल, ये होती है हमारी ट्रोपोस्फेयर, जो हमारी टॉप लेयर होती है हमारी अर्थ की, उसको बोला जाता है troposphere. The layer, this layer is the most important layer of the atmosphere की सबसे इंपॉर्टेंट लेयर क्यों कहलाई जाती है, क्योंकि ये सबसे पहली लेयर होती है हमारे एटमॉस्फेयर की जहाँ पर ह्यूमन बींग्स खड़े हैं। Its average height is 13 kilometer and the, uh, the air we breathe exit here. क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर ट्रोपोस्फेयर है, ये कहाँ तक है, ये 13 किलोमीटर तक है खाली, ये यहाँ तक है खाली, ट्रोपोस्फेयर लेयर हमारी यहाँ तक है 13 किलोमीटर तक, जहाँ हम खड़े हैं वहाँ से ऊपर तक है, तो ये 13 किलोमीटर तक है। तो ये 13 किलोमीटर और 13 किलोमीटर तक ये होता है हमारे ऑक्सीजन मात्रा मिलती है हमें, लेकिन 13 किलोमीटर से ऊपर चले जाएंगे ऑक्सीजन की मात्रा बिल्कुल कम हो जाएगी, हम ऑक्सीजन ले भी नहीं पाएंगे। इन दिस लेयर जो 13 किलोमीटर तक जो लेयर होती है ट्रोपोस्फेयर, उसमें हमें क्या देखने को मिल जाता है, रेनफॉल होने को मिल जाते हैं, जो बर्फ़ होती है वो देखने को मिल जाते हैं, और तूफान वगैरह होते हैं, हिल स्टॉर्म, वो देखने को मिल जाते हैं ट्रोपोस्फेयर में।
अब हमारी सेकंड जो लेयर आती है वो स्ट्रेटोस्फेयर होती है। स्ट्रेटोस्फेयर क्या होती है? ट्रोपोस्फेयर के ऊपर वाली लेयर। ये क्या है? ज़ीरो से लेकर थर्टीन तक क्या होती है हमारी ट्रोपोस्फेयर। अब हम देखते हैं तीसरी जो दूसरी लेयर होती है ट्रोपोस्फेयर होती है, जो कि थर्टीन किलोमीटर से लेकर फिफ्टी किलोमीटर तक होती है। Above the troposphere lies the जो स्ट्रेटोस्फेयर होती है। ट्रोपोस्फेयर के ऊपर कौन सी लेयर होती है हमारी? स्ट्रेटोस्फेयर होती है। It extend it extend up to the height of 50 kilometre, जो कि थर्टीन, थर्टीन है ना, यहाँ पर थर्टीन खत्म हुई, तो थर्टीन से लेकर फिफ्टीन तक कौन सी लेयर होगी हमारी? स्ट्रेटोस्फेयर होगी। The layer is free from cloud. हमने देखा कि वहाँ पर क्लाउड्स वगैरह थे, वहाँ पर बारिश हो रही है, लेकिन स्ट्रेटोस्फेयर में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, वहाँ पर कोई भी क्लाउड नहीं होता है, कोई भी बारिश वगैरह नहीं होती। वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर बारिश नहीं हो रही और वहाँ पर तूफान वगैरह नहीं आ रहे, तो वहाँ पर क्या है, हमारे एरोप्लेन होते हैं, हमारे जो हवाई जहाज़ होते हैं वो उड़ सकते हैं नॉर्मली स्ट्रेटोस्फेयर में। It contain a layer of ozone gas. तो इस लेयर के अंदर क्या है, हमें ओजोन गैस होती है वो भी मिल जाती है। अब हमारी तीसरी जो लेयर होती है उसको बोलते हैं मीजोस्फेयर। मीजोस्फेयर क्या होती है? This is the third layer of atmosphere. पहली ट्रोपोस्फेयर, अब दूसरी स्ट्रेटोस्फेयर, अब तीसरी mesosphere. It lies above the stratosphere. ये किससे? ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, और अब किस कौन सी लेयर आ रही है? Mesosphere, third layer. It extend up the height of the 80 kilometre. Zero से थर्टीन, थर्टीन से फिफ्टी, फिफ्टी से एट्टी, ठीक है, ये मीजोस्फेयर हो गई। Meteoroids burn up the layer of the entering space. तो हर एक लेयर की क्या है, एक एक खूबी है। तो मीजोस्फेयर लेयर की क्या खूबी है, वहाँ पर जो मीटेरॉइड्स होते हैं, जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं हमारे अर्थ की सरफेस पे गिरते हैं, तो मीजोस्फेयर में आकर वो बिल्कुल जल जाते हैं। तो खूबी क्या होगी, जो पत्थर होते हैं वो बड़ी तेज़ी से आते हैं हमारी अर्थ पे टकराते हैं, तो मीजोस्फेयर जो लेयर होती है उनको बिल्कुल जला देती है। ये काम होता है हमारा मीजोस्फेयर लेयर का, ठीक है। अब हमारी जो लेयर, फोर्थ लेयर आती है वो है थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर क्या है, टेम्परेचर से रिलेटेड लिख रहा है ना, थर्मो मतलब temperature. In thermosphere temperature rise very rapidly with increasing height. जितनी हाइट पे जा रहे हो आपको क्या है, हीट ही हीट देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, एकदम से जो टेम्परेचर है वो ठंडा हो जाएगा, इसलिए इसको थर्मोस्फेयर बोलते हैं। Ionosphere is a part of this sphere. Ionosphere क्या होता है, जो हमारे रेडियो वगैरह जो सिग्नल्स होते हैं वो इसका पार्ट होते हैं। जो हमारे सिग्नल वगैरह टेलीविज़न वगैरह के, टीवी वगैरह के जो सिग्नल जाते हैं थर्मोस्फेयर से होकर ही जाते हैं। ये 80 से 50 जो मीजोस्फेयर होता है वो 80 तक था ना, तो 80 से लेकर 400 तक कौन सा जो लेयर होगी हमारी, थर्मोस्फेयर होगी। This layer help in the radio transmission. जो रेडियो में वगैरह के सिग्नल होते हैं वो थर्मोस्फेयर से होकर जाते हैं। In fact the radio waves transmit from the earth are reflect back to the earth by this layer. क्या बोल रहे हैं, हमारे अर्थ में क्या होता है, ये थर्मोस्फेयर होता है। यहाँ पर क्या होता है, सिग्नल जा रहा है, ये रिफ्लेक्ट होके दोबारा आ रहा है, ये दोबारा ऐसे होते हैं रिफ्लेक्ट बैक होके हमारी थर्मोस्फेयर में। हमारी फिफ्थ लेयर आती है हमारी एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर क्या होती है, the upper most layer of the atmosphere. सबसे ऊपर वाली लेयर क्या कहलाई जाती है, exosphere. This layer है वेरी थिन एयर, वहाँ पर बिल्कुल थिन एयर, पतली सी लेयर होती है एयर की। लाइट गैसेस, वहाँ पर कुछ ही गैसेस मिलती है जैसे हीलियम और हाइड्रोजन। और जैसे हम स्पेस में जाते हैं, स्पेस का पार्ट होता है एक्सोस्फेयर, तो वहाँ पर क्या होता है, बिल्कुल भी एयर नहीं होती, और एयर नहीं होती इसलिए क्या हम हवा में उड़ने लग जाते हैं, तो इसको बोला जाता है एक्सोस्फेयर लेयर, ठीक है। अब एक चीज़ आपको देखनी है, हमने सबसे पहले देखी ट्रोपोस्फेयर, फिर देखी हमने स्ट्रेटोस्फेयर। तो स्ट्रेटोस्फेयर जो लेयर है वो यहाँ पर स्टार्ट हो रही है, लेकिन जो ये लेयर को क्या बोलेंगे, बीच वाली जहाँ पर ये खत्म हो रही है ना, इसको बोलेंगे ट्रोपोज। जो नीचे वाली लेयर होती है ना, उसका नाम लेकर क्या होता है, ट्रोपोस्फेयर। ये कौन सी लेयर है, ट्रोपोस, ट्रोपोस्फेयर। फिर आगे स्ट्रेटोस्फेयर। लेकिन जो बीच वाली जो लाइन होती है जहाँ पर ये मिलती है, तो उसको क्या बोला जाता है, ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोज मतलब रुक गई, ट्रो जो ट्रो जो नीचे वाली लेयर है वो रुक गई। फिर आगे आती है हमारी मीजोस्फेयर। तो मीजोस्फेयर क्या है, मीजोस्फेयर लेयर स्टार्ट होगी, लेकिन ये क्या क्या लाई जाएगी, ये वाली जो लेयर स्ट्रेटोपोज क्या लाई जाएगी। फिर उसके ऊपर कौन सी लेयर आती है हमारी मीजोस्फेयर के ऊपर, थर्मोस्फेयर। फिर क्या क्या लाई जाएगी, मीजोपोज। फिर हमारी कौन सी लेयर आती है, एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर से नीचे कौन सी लेयर होती है हमारी, थर्मोस्फेयर। तो इसको क्या बोलेंगे, थर्मोपोज। और एक्सोस्फेयर तो होती नहीं, तो कोई भी पोज की जरूरत ही नहीं हमें। जैसे, जैसे कि इस वाले पार्ट को देखो, ये क्या है, ट्रोपोस्फेयर। इस वाली लेयर को क्या बोलेंगे, ट्रोपोज। स्ट्रेटोस्फेयर वाली लेयर को क्या बोलेंगे, ये मीजोस्फेयर, दोनों मिल रही है, स्ट्रेटोपोज। यहाँ पर मीजोस्फेयर, इसको क्या बोलेंगे, मीजो और थर्मो मिल रही है यहाँ पर, मीजोपोज बोलेंगे। और थर्मो और एक्सो मिल रही है जहाँ पर, थर्मोपोज बोलेंगे। समझ आ गया? ये वाली लेयर को अब अच्छी तरीके से समझो। हमने क्या देखा, ट्रोपोस्फेयर में वेदर वगैरह के फिनोमिना देखे जाते हैं। स्ट्रेटोस्फेयर में हमने देखा कि किस प्रकार से एरोप्लेन वगैरह उड़ते हैं। मीजोस्फेयर में हमने मीटोरॉइड जो पत्थर आते हैं वो गिरते हैं, वो जल जाते हैं। थर्मोस्फेयर में वो टेम्परेचर एकदम से चेंज होता है और हमारे रेडियो एक्टिव जो रेडियो वगैरह के सिग्नल यहाँ से जाते हैं। फिर हमने देखा एक्सोस्फेयर जहाँ पर स्पेस का पार्ट होता है, जो हम क्या होता है फ्लोट करते हैं, वहाँ पर कम गैसेज होती हैं, एयर होते हैं, जो हाइड्रोजन और हीलियम मिलती है वहाँ पर खाली। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वेदर एंड क्लाइमेट। वेदर को हम हिंदी में बोलते हैं मौसम, वहीं क्लाइमेट को हम हिंदी में बोलते हैं जलवायु।
तो मौसम क्या हो गया, हमारे जो नॉर्मल वेदर होते हैं चेंज होते रहते हैं, गर्मी का, सर्दी का, फिर जो हवा चलती है हमारी ठंडी ठंडी, वो टेम्परेचर, बीच का टेम्परेचर, और फिर क्या होता है हमारे बारिश वगैरह का मौसम, या ऐसे मानसून वगैरह के ऑटोमन, स्प्रिंग सीजन चलते रहते हैं। क्लाइमेट क्या होता है, जो हमारे तीस सालों में जो चेंजेस हमें देखने को, तीस साल पहले जो चेंजेस हुए थे और अब देख रहे हैं, उसमें जो चेंजेस हुए उसे क्लाइमेट बोलते हैं। अब देखते हैं इनकी अच्छी तरीके से डेफिनेशन, जिससे कि आपको और ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ आ जाए। While weather refer to short term changes, जो वेदर होते हैं शॉर्ट टर्म चेंजेस होते हैं, जैसे मौसम क्या दिन भर चेंज होता रहता है, जैसे दिन के दिन भी चेंज होता है हमारा वेदर, तो कैसे, जैसे सुबह सुबह उठते तो ठंडी ठंडी हवा चलती है, लेकिन दोपहर के टाइम तो इतनी गर्मी हो जाती है, और फिर क्या शाम को बारिश भी हो जाती है कई बार, और रात को फिर दोबारा से ठंडी हो जाती है। तो ये ऐसे क्या है, हमारे शॉर्ट टर्म चेंजेस होते हैं, बदलते रहते हैं, सीजन से सीजन भी बदल सकते हैं और हमारे एक दिन में भी बदल सकते हैं। वहीं क्लाइमेट क्या होता है, climate refer to atmosphere change over long period of time, बहुत लंबे समय से, जैसे कि तीस साल से। इसका एग्जाम्पल मैं बताती हूँ कैसे तीस साल से कैसे एग्जाम्पल। देखो हमने यहाँ पर देखा कि क्या है, शिमला में जो वेदर है वो रेनी सीजन में क्या टेम्परेचर आता है, ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस रहता है। वहीं शिमला का जो टेम्परेचर है वो विंटर्स में माइनस फोर डिग्री रहता है और टेन डिग्री सेल्सियस तक रहता है। वहीं मॉडरेट समर में मॉडरेट रहता है, नहीं तो गर्मी नहीं सर्दी, बीस से तीस तक रहता है, क्योंकि वहाँ पर बर्फ़ गिरती है तो बीस से तीस तक वहाँ पर टेम्परेचर रहता है। और वहाँ पर रेनफॉल कितनी होती है, अ, मतलब सिक्सटी टू इंचीज़ होती है। लेकिन एकदम से ये बोला जाए कि जनवरी और फरवरी जहाँ पर गर, जो सर्दियों का मौसम होता है वहाँ पर एकदम चालीस माइनस फोर्टी इंचीज़ ठंड हो जाए, बहुत ज़्यादा ठंड हो जाए, तो इसे क्या बोलेंगे, तीस सालों में जो चेंजेस नहीं हो रहे थे, तीस सालों तक देख रहे आ रहे थे, माइनस फोर्टी से टेन रह रहा हमारे जो हमारे विंटर्स का टेम्परेचर, लेकिन एकदम से वो चेंज हो गया माइनस फोर्टी, तो क्या तीस सालों में जो चेंजेस हमें अब देखने को मिला उसको क्या बोलते हैं, climate. This is why it is possible to have an escape cold spell even though on average global temperature are rising. जैसे कि हम क्या बोल रहे हैं आजकल क्या है, पहले तीस सालों में हम देखें तो हमारा जो टेम्परेचर है वो इतना नहीं था, लेकिन आज के टाइम में गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है as compare to thirty years हम देखते आ रहे हैं। थर्टी साल जो थर्टी ईयर्स एगो से इतनी गर्मी नहीं होती थी, लेकिन आज के टाइम में हो रही है ना। तो ये क्या है, एक जो टेम्परेचर है ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये हमें बता रहा है एक एग्जाम्पल क्लाइमेट का। जैसे हमारे मौसम देखे हमने, ये होता है हमारा गर्मी का, ये होता है हमारा नॉर्मल, ये सब हमारा सर्दी का होता है, ये हमें मौसम बता रहे हैं। तो ये क्या है, वेदर है।
तो एक और एग्जांपल देख, देती हूँ जिससे कि आपको और ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ आ जाए। तो क्या होता है, हमारे जो क्लाइमेट होते हैं, क्लाइमेट जैसे कि हम अंटार्कटिका का एग्जांपल एक देख लें, वहाँ पर क्या बहुत ज़्यादा बर्फ़ रहती है, हमेशा बर्फ़ ही पोलर है ना, पोल होते हैं वहाँ पर, ये पोल है ना, यहाँ पर बिल्कुल डायरेक्ट हीट नहीं पहुँच पाती सन से, सन की डायरेक्ट हीट नहीं पहुँच पाती और यहाँ यहाँ तक बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, तो यहाँ पर हमेशा बर्फ़ जमी रहती है। लेकिन एकदम से क्या हो जाए, वहाँ पर ऐसे अंटार्कटिका में बर्फ़ जमी रहती है उनके पोल्स में, अर्थ के पोल में, लेकिन वहाँ पर एकदम से बर्फ़ पिघलने लग जाए तो क्या हो जाएगा, वहाँ पर थर्टी ईयर्स में जो नहीं हुआ वो हो गया ना, तो इसे क्लाइमेट बोलेंगे। अब देखते हैं हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है temperature. The temperature that we feel every day in the temperature of the atmosphere, जो हम रोज़ फील करते हैं, जैसे मैंने गर्मी फील करी तो मेरा गर्म टेम्परेचर है हमारे एटमॉस्फेयर का, मैंने सर्दी फील करी तो क्या हमारे एटमॉस्फेयर का कोल्ड टेम्परेचर है। दी डिग्री, ये क्या हमारे टेम्परेचर किसमें मापा जाता है, डिग्री में होता है। ये ज़ीरो डिग्री अब टेम्परेचर है, वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, टू डिग्री सेल्सियस है। The degree of hotness and coldness of the air is known as temperature. ठंडी का मौसम है, ठंडी वाला मौसम है तो उसे जो टेम्परेचर है वो ठंडी का बताएगा, गर्म का है तो वो गर्म टेम्परेचर बताएगा। The temperature change between day and day and night and season to season. क्या बोल रहे हैं, हमारे जो टेम्परेचर है वो दिन से दिन भी बदलते रहते हैं और रात जो सीजन टू सीजन भी बदलते रहते हैं। कैसे दिन से दिन, जैसे मैंने पहले भी एग्जांपल दिया था कि सुबह क्या है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, रात हमें दोपहर को हमें धूप से गर्मी लग रही है, फिर बारिश हो गई, तो ये क्या है, टेम्परेचर चेंज होता रहता है। ये मान लीजिए सुबह हमारा जो टेम्परेचर था वो क्या था, टेन डिग्री सेल्सियस है, लेकिन दोपहर को क्या हो गया, वहाँ का जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई तो फोर्टी डिग्री सेल्सियस, लेकिन रात को क्या हो गई, वहाँ पर बारिश हो गई तो क्या हो गया, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हो गया। तो क्या है, ये टेम्परेचर दिन से दिन भी बदलता रहता है और सीजन से सीजन। कैसे, हमारे यहाँ पर जो मौसम होते हैं वहाँ पर जैसे छः महीने हमारे यहाँ पर गर्मी रहती है और छः महीने सर्दी रहती है, तो ये टेम्परेचर गर्मियों में फोर्टी डिग्री सेल्सियस रहता है, वहीं सर्दियों में यहाँ पर ten nine seven degree Celsius तक टेम्परेचर आ जाता है, आ, मतलब दिल्ली का। तो ये क्या है, हमारे टेम्परेचर सीजन टू सीजन भी चेंज होते हैं और हमारे डे और नाइट भी चेंज हो जाते हैं। अब हमारा जो एक क्वेश्चन बनता है टेम्परेचर से रिलेटेड, वो क्या है, जो हमारा टेम्परेचर होता है, हमारे बॉडी टेम्परेचर होता है, जैसे हमें बुखार हो जाता है तो डॉक्टर क्या हमारा टेम्परेचर मेज़र करते हैं कि इस बच्चे का टेम्परेचर कैसा है, तो उसे एक मशीन होती है उसके द्वारा हमारा टेम्परेचर मेज़र किया जाता है, उसको बोला जाता है थर्मोमीटर। तो उसी प्रकार से जो हमारा एटमॉस्फेयर होता है उसका भी टेम्परेचर मापा जाता है कि कोल्ड है, हॉट है। अब जो टेम्परेचर वो भी किसे मापा जाता है, थर्मोमीटर से। ये आप इमेज देख रहे हो, ये थर्मोमीटर की इमेज है।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक तो नहीं है, लेकिन हमारे टेम्परेचर के अंदर आता है इंसुलेशन। इंसुलेशन होता क्या है ये देखते हैं। An important factor that influence the distribution of temperature is called insulation. क्या जो हमारा टेम्परेचर होता है वो मेज़र किया जाता है, वो हमारे यहाँ पर ठंडा टेम्परेचर है, गर्म टेम्परेचर है, ये सब पर डिपेंड करता है हमारा इंसुलेशन। इन, इन जो इंसुलेशन होता क्या है ये बताती हूँ। Insolation is the upcoming solar energy entrapped by the earth. ये क्या है हमारा, क्या है, अर्थ है, ये क्या है हमारा सन है। इसे जो हीट इसने एब्जॉर्ब करी, ये हीट है जिस जितनी हमारी अर्थ ने एब्जॉर्ब करी उसको क्या बोलेंगे, अर्थ से वो उसको क्या बोलेंगे, इंसुलेशन बोलेंगे। The amount of insulation decrease from the equator toward the pole. जैसे हमारा अर्थ होता है, अर्थ के अंदर यहाँ पर सन है, ये हीट कहाँ पर है, ज़्यादा हीट कहाँ पर जा रही है हमारे इक्वेटर पे, तो कि यहाँ पर गर्मी होगी, लेकिन यहाँ पर डायरेक्ट हीट नहीं पहुँच पाती, तो ये पोल में क्या ठंडी रहती है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। तो वही क्वेश्चन बोल रहे हैं, जो, जो हमारा इंसुलेशन होता है वो इन जो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है हमारे इक्वेटर में ट्रैप हो पाती है, बट हमारे पोल्स में इतनी हीट एब्जॉर्ब नहीं हो पाती, इसलिए वहाँ पर बर्फ़ जमी रहती है। Therefore the temperature decrease in the same manner. तो इस जैसे कि हमने देखा कि यहाँ पर क्या है, सन है, यहाँ पर अर्थ है, तो यहाँ का टेम्परेचर क्या होगा, गर्मी होगी। जैसे साउथ अमेरिका वगैरह में क्या बहुत ज़्यादा, अफ्रीका वगैरह में गर्मी रहती है बहुत ज़्यादा, इसलिए वहाँ के जो लोग होते हैं थोड़े काले काले से होते हैं। तो उस प्रकार से यहाँ पर थोड़ी क-, कम हीट पहुँच रही है, यहाँ पर थोड़ी ये कम कम कम, फिर यहाँ पर बिल्कुल ही नहीं पहुँच पा रही, इसलिए यहाँ पर बर्फ़ जमी रहती है। इक्वेटर में क्या होता है, हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, लेकिन पोल्स में बहुत ज़्यादा ठंड होती है क्योंकि वहाँ पर बर्फ़ जमी होती है। तो ये टेम्परेचर होते हैं ये विलेजेस में और हमारे सिटीज़ में अलग-अलग होते हैं। वहीं विलेजेस में हम देख लें थोड़ी बहुत ठंडक होती है, बट हमारे सिटीज़ में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। क्यों होती है, इसका एक फैक्टर है, जो टेम्परेचर होता है सिटीज़ का वो मच हायर होता है एज़ कंपेयर टू विलेजेस। क्या होता है, हमारी जो मैट, हमारी बिल्डिंग होती है किस मैटर से बनी होती है, अल्फास्ट। एक अल्फास्ट एक मेटल होता है जिससे कि हमारे रोड होते हैं, हमारी बिल्डिंग होती है सिटीज़ की, वो बनी होती है। उसकी एक खूबी होती है अल्फास्ट की, क्या होती है, वो ना हीट ज़्यादा जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है और छोड़ता नहीं है वो इस हीट को। तो इससे क्या है, बहुत लेट तक वो हीट जमी रहती है, इसलिए हमारे यहाँ पर सर्दी, हमारे जो सिटीज़ में बहुत ज़्यादा ठंड हो, हमारी सिटीज़ में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। और ये ड्यूरिंग दी डे पूरे दिन भर ऐसे चलता रहता है, बट एट नाइट वो हीट क्या है, रिलीज़ हो जाती है, क्योंकि धीरे धीरे होती है ना, क्योंकि वहाँ पर इतनी रात को सन तो होता नहीं, इसलिए वहाँ पर क्या है, रात के समय थोड़ा बहुत नॉर्मल टेम्परेचर हो जाता है। और एक और फैक्टर है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा बिल्डिंग होने के कारण भी क्या होता है, एक दूसरे बिल्डिंग चिपकी रहती है और बहुत सारे क्राउड भी बहुत ज़्यादा गैदर इकट्ठा एक जगह होता है। जैसे बहुत अलग अलग मार्केट होते हैं, वहाँ पर लोग ज़्यादा इकट्ठा हो जाते हैं सिटीज़ वगैरह में, लेकिन विलेज में ऐसा नहीं होता, इसलिए वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या होती है, गर्मी होती है।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है एयर प्रेशर। एयर प्रेशर क्या होता है? तो आप इस चीज़ को ना देखते हुए पहले ये देखो, एक टेबल है, इस टेबल ना यहाँ पर पता है क्यों है? क्योंकि हमारी एयर है, इसको प्रेस कर रही है, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ तक, इसलिए ये एक जगह रखी हुई है। नहीं तो हमारे स्पेस में देख लो एयर प्रेशर नहीं है, जिसकी वजह से हम फ्लोट करते रहते हैं। लेकिन हमारे अर्थ के ऊपर, हमारे अंदर, हमारे अर्थ जहाँ हम रह रहे हैं वहाँ पर क्या एयर प्रेशर होता है, जिसकी वजह से हम एक जगह रुके रहते हैं। जैसे कि आप जहाँ खड़े हो, आप फिलहाल बैठे हो, जहाँ भी हो आप, आप पे क्या हर जगह से क्या है प्रेशर लग रहा है एयर का, और आप इस जगह खड़े हो पा रहे हो। जैसे मैं यहाँ पर बैठी हूँ, खड़ी हूँ, जो भी हूँ, मुझे भी क्या है एयर का प्रेशर लग रहा है, इस वजह से मैं यहाँ पर खड़ी हो पा रही हूँ, बैठ पा रही हूँ। तो वैसे ही आप पे लग रहा है। Air pressure is defined as the pressure exert by the weight of air on the earth surface. जो अर्थ की सरफेस पे हम पे जो वेट लग रहा है, प्रेशर लग रहा है, इसी को क्या बोला जाता है? एयर प्रेशर बोला जाता है। As we go up the layer of atmosphere the pressure fall rapidly. क्या होता है हमारे यहाँ पर होता है, और ये देखो हमारे माउंटेन, ये क्या है, यहाँ पर क्या प्रेशर ज़्यादा लग रहा है एयर का, ज़्यादा लग रहा है ना प्रेशर को नीचे तक आना पड़ रहा है भाई, तो इसका प्रेशर क्या है, ये हाई प्रेशर होगा, इसका हाई प्रेशर लग रहा है एयर का। और यहाँ पर माउंटेन वगैरह पे जो चढ़ाई करते हैं, जो कई बार क्या होते हैं, जो एडवेंचर एक्टिविटीज़ करने के लिए लोग चढ़ते नहीं हैं पहाड़ों वगैरह पे, तो एयर का यहाँ पर प्रेशर कम लग रहा है क्योंकि माउंटेन्स पे लोग, तो इसको बोलेंगे लो प्रेशर। और यहाँ पर एयर का प्रेशर ज़्यादा लग रहा है, इसको हाई प्रेशर बोलेंगे। समझ आ गया? एज वी गो अप, जैसे हम ऊपर जाते रहेंगे जाते रहेंगे तो प्रेशर क्या है, कम लगेगा एयर का, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, लो प्रेशर बोलेंगे। और जिससे कि सी लेवल होता है, सी लेवल क्या होता है, कभी भी कुछ चीज़ मेज़र किया जाता है, जैसे ट्रोपोस्फेयर हमने मेज़र करी, वो जीरो से लेकर थर्टीन तक होता है। तो ये कैसे मेज़र किया जाता है, हमारे जो सी लेवल होते हैं, हमारे जो समुद्र होते हैं, हमेशा उसको जीरो माना जाता है, और इससे हमारा स्टार्ट होता है ज़ीरो। इससे जो ऊपर होंगे वो पॉजिटिव, और इससे जो समुद्र के नीचे होंगे उसको नेगेटिव मानते रहेंगे, ठीक है। ये समुद्र से नीचे उसको माइनस और ऊपर वाला पॉजिटिव। तो ये थर्टीन तक क्या थी हमारी लेयर ट्रोपोस्फेयर। तो ये सी लेवल से होकर मापा जाता है। तो सी लेवल पे क्या है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर क्या होगा, प्रेशर होगा। सी लेवल है, ये सी लेवल था, एयर का प्रेशर ज़्यादा लग रहा है इसलिए इसको हाई प्रेशर। जो माउंटेन्स पे ये बहुत ज़्यादा दूरी पे ना माउंटेन, जितने तुम ऊपर जाते रहोगे सी लेवल से ये टेम्परेचर डिक्रीज होता रहेगा, कम होगा। Horizontally, the distribution of air pressure influenced by the temperature of air at the given place. कोई भी आप प्लेस पे खड़े हो, सी लेवल पे खड़े हो, वहाँ पर कैसा प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा। उसके साथ ही वहाँ पर हाई टेम्परेचर भी होगा। हाई टेम्परेचर कैसे होगा, जैसे हम समुद्र वगैरह पे खड़े हैं तो वहाँ पर क्या हमारी आ, हवा है ऊपर जा रही है। हवा कैसे ऊपर जा रही है, जैसे कि हम समुद्र में खड़े हैं तो वो हीट जा हीट लग रही है ना सन की, हीट लग रही है, हीट से इवापोरेट होके हमारा जो पानी है वो ऊपर जा रहा है, मतलब इवापोरेट हो रहा है। गर्मी वगैरह का सीज़न है वो ऊपर जा रही है हवा, तो इसको बोलते हैं हाई टेम्परेचर। यहाँ का सी लेवल का जो टेम्परेचर होता है हाई टेम्परेचर होता है और हाई प्रेशर लगता है। वहीं माउंटेन्स का जो टेम्परेचर होता है वो लो प्रेशर होता है और लो टेम्परेचर होता है और वो नीचे आता है बर्फ़ के द्वारा, बारिश के द्वारा, इसको लो प्रेशर बोला जाता है और लो टेम्परेचर बोला जाता है। याद रखना ये दोनों चीज़ अलग अलग है, एयर प्रेशर और हमारा जो टेम्परेचर अलग अलग बात है, ठीक है। हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर लग रहा है हमारे नीचे, लो प्रेशर लो टेम्परेचर हो रहा है। In the area where temperature is high the air get heated and rise. जैसे मैंने बताया यहाँ पर हाई टेम्परेचर है तो क्या ये हीट होएगा और ऊपर जाएगा, ठीक है, राइज होगा। In area having lower temperature the air is cool and heavy. जहाँ पर हमारे क्लाउड्स बन जाएंगे, यहाँ पर लो टेम्परेचर है तो वो नीचे आएगा। Heavy air sink and create a high pressure area. और हैवी, ये क्या है, यहाँ पर हाई प्रेशर था, ये सिंक होगा, डूबने लग जाएगा, ठीक है, ऐसे फैलने लग जाएगी और फैलते फैलते ये ऊपर चले जाएगी। The area always moves from high pressure to low pressure. जो कैसे, जैसे हमारे यहाँ पर हाई प्रेशर था, अब ये लो प्रेशर गया, फिर ये नीचे आया किससे, लो प्रेशर से, फिर ये दोबारा से एक्सपेंड होगा, ये दोबारा से जाएगा, ये दोबारा, ये दोबारा, ये क्या है, ऐसे जा रही हैं। तो इसे बोला जाता है कि जो हमारा टेम्प, जो एयर होती है वो मूव करती है high pressure to low pressure. हमारा हाई लो प्रेशर माउंटेन्स पे होता है, ऐसे जाके वो एक्सपेंड करेगी, मतलब यहाँ से भी एक्सपेंड कर सकते हैं, फिर वो नीचे आएगी, फिर वो ये नीचे हाई प्रेशर है एक्सपेंड करेगी, फिर ऊपर जाएगी। ये बोला जाता है कि हमारी जो एयर होती है वो कैसे, क्योंकि एक बात मानो ना आप, यहाँ से इवापोरेट ही नहीं होगा तो वहाँ पे बादल बन के नीचे कैसे आएगा टेम्परेचर, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर हमारी एयर मूव करती है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है विंड। विंड क्या होता है? The movement of air from high pressure area to, मैंने बताया था जो हमारी एयर होती है वो कैसे मूव करती है, high pressure to low pressure करती है। Wind can be broadly divide into, जो हमारी हवा होती है क्या बोला जाता है, हवा किसको बोला जाता है, एक जगह से दूसरी जगह जो हवा जा रही है high pressure to low pressure, इसको विंड बोलते हैं, हवा बोलते हैं भाई। और विंड को हमने तीन पार्ट में डिवाइड करना है, परमानेंट, सीजनल और लोकल। परमानेंट विंड उन्हें बोला जाता है जो कि हमारी, अ, जो परमानेंट, परमानेंट होती है, जो विंड जो कि हर साल बहती रहती है एक ही डायरेक्शन में। कुछ एग्जाम्पल है, इधर देखो आप, ये आप इमेज देख पा रहे होगे। तो ये क्या होता है, ये ईस्टर्न विंड होती है, ये वेस्टर्न विंड होती है। वेस्टर्न विंड हमेशा वेस्ट साइड ही रहती है, चलती रहती है, और ये ईस्ट साइड है तो ये इस साइड ही जाती रहेगी। तो ये हर साल मतलब लगातार ऐसे ही जो विंड है ये ब्लो हो रही है लगातार हर सालों से। तो इस पूरे साल भर ऐसे विंड इस साइड है तो इसी साइड, और वेस्ट साइड है तो वेस्ट साइड ही मूव करेगी। इसे क्या बोला जाता है, परमानेंट। एक जगह रुक के अपना एक ही साइड जो डायरेक्शन में मूव करती रहेगी। इस डायरेक्शन में तो ये विंड है ऐसे ही मूव करती रहेगी, करती रहेगी, करती, और ये इस साइड है तो इस साइड मूव करती रहेगी।
The trade winds, trade wind इसका एग्जाम्पल है परमानेंट विंड का। Westerlies, easterlies are the permanent example होते हैं। ये पूरे साल भर ऐसे ही हवा बहती रहती है। सीजनल विंड किन्हें बोला जाता है? The wind change the direction in different season, for example monsoon in India. India का मानसून होता है जिसमें कि हर जो विंड है वो चेंज होती रहती है। जैसे गर्मियों में क्या होती है हमारी लू बोलते हैं, ठंडियों में क्या बोलते हैं कि हमारी जो ठंडी हवा चल रही है, तो ये क्या है, चेंज होती रहती है, कभी इस साइड जाती है कभी इस साइड जाती है, अपनी नॉर्मल सी गर्मी है सर्दी है, ये ऐसे मूव करती रहती है। लोकल विंड किन्हें बोला जाता है? The blew only during a particular period of day और year in a small area. मतलब कुछ टाइम पीरियड के लिए बही और रुक गई भाई। जैसे राजस्थान में क्या होता है, हवा गर्म हवा बहती रहती है थोड़े समय के लिए बही और फिर रुक गई, ऐसे। वहीं लद्दाख में हवा बही और फिर रुक गई, इसको क्या बोलते हैं, लोकल विंड बोलते हैं, जो कि कुछ पीरियड टाइम के लिए ही मूव करती है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है मॉइस्चर। मॉइस्चर क्या होती है? नमी। जैसे कि हम क्या है, हमें पसीने आते हैं, पसीने आने से हम क्या बोलते हैं, कोई हमारे नज़दीक भी बैठता है तो हमें क्या बिल्कुल गर्मियों में ऐसा होता है कि मुझसे दूर हो जाइए। और जब क्या होता है हमारे शरीर में नमी बनती रहती है, पसीने आने लगते हैं, तो इन्हीं को क्या बोलते हैं, moisture. When water evaporate from the land and different body, uh, water bodies, it became water vapors. क्या होते हैं, हमारा समुंदर है, समुंदर से हीट हो रही है, हीट होते ही क्या हो जाएंगे, पानी है भाप के द्वारा ऊपर जाएगा। जैसे हम कई बार पतीले वगैरह में पानी उबालते हैं, अ, मतलब कोई भी बर्तन में आप पानी उबालते हो तो वही पानी क्या धीरे धीरे गायब होता रहता है, ये इवापोरेट होके क्या जा रहा है, ऊपर जा रहा है आसमान में। Moisture is the air in known as humid, humid बोलते हैं मॉइस्चर। क्या होता है, हमारी जो नमी होती है वो स-, जो नमी होती है वो क्या कहलाई जाती है, ह्यूमिड। ह्यूमिड क्या कहलाई जाती है, जैसे हमें एक दूसरे से क्या हो रही है, परेशान हो रहे हैं, और परेशान होकर जो इवापोरेट हो रही है भाप के द्वारा ऊपर जा रही है, उसको क्या बोलते हैं, ह्यूमिड। और ह्यूमिडिटी बनेगी वे-, वाटर वेपर्स के द्वारा, बनते हैं ना हमारे पसीने उड़ रहे हैं, हम पंखे में चले जाए तो हमारा जो पसीना उड़ जाएगा, वहीं हमारा पानी भी ऊपर उड़ रहा है, तो इससे क्या है, ह्यूमिड डे हो जाएगा, पूरा गर्मी वाला दिन होता है तो हम बिल्कुल पसीने आते रहते हैं सभी को, और पूरा और ज़्यादा पसीना आएगा तो क्या होगा, पूरा दिन ही ह्यूमिड हो जाएगा हमारा। As the air get warmer, जैसे कि क्या होता है हमारा एयर होती है वो गर्म होती रहती है, the it capacity to hold water vapour increase and so it became more and more humid. जैसे कि पानी और गर्म होता जाएगा, हमारे सी का धूप और ज़्यादा होगी तो हमारे जो टेम्प जो हमारा वाटर वेपर्स भी बहुत ज़्यादा बनेंगे, और वाटर वेपर्स बनेंगे तो इससे क्या है और ज़्यादा नमी होगी। When the water vapour rise, जब हमारे वाटर वेपर राइज करते हैं, ये क्या है हमारे वाटर वेपर्स राइज कर रहे हैं, ये हमने वाटर वेपर क्या है, सी सी से क्या ये ऊपर उठ के आ रहे हैं ना, ये छोटे छोटे ड्रॉप्स होते हैं, ड्रॉप्स होते हैं, ये क्या बना लेते हैं हमारे क्लाउड्स बना लेते हैं। समझ आ गया इतना। अब इधर देखते हैं अच्छी तरीके से। When the water vapour rise it became cooling, वो ठंडे होने लग जाते हैं और ठंडे होके क्या कंडेंस होते हैं और क्या है एक ड्रॉप्स होते हैं, वाटर के ड्रॉप्स में बदल जाते हैं, ये बदल गए ना वाटर के ड्रॉप्स में, और बदलते ही क्या होगा यहाँ पर Cloud masses of such droplet when they droplet of water became too heavy. अब इसके हैवी हो रहे हैं, हैवी होने से क्या आएंगे, एक दूसरे से ये टकराने लग जाएंगे, टकराने से क्या होने लग जाएगी, बारिश होने लग जाएगी। और इस बारिश को क्या बोलते हैं, परसिपिटेशन। परसिपिटेशन क्या होता है, हम जैसे कि हमारी रेन हो रही है, हमारी स्नोफॉल हो रही है, हिल स्टॉर्म होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, पर्स जो परसिपिटेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, परसिपिटेशन बोलते हैं। जो परसिपिटेशन क्या होती है, जो लिक्विड फॉर्म में होते हैं, बारिश के फॉर्म में होते हैं, उन्हें रेन बोलते हैं। नॉर्मल सी बात है, लिक्विड फॉर्म में हो रही है तो उसको रेन, परसिपिटेशन है वो स्नो की फॉल में हो रही है तो स्नोफॉल बोलेंगे। ऑन द बेसिक हमने जो मॉइस्चर को भी हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है। एक हमारे कन्वेक्शन रेनफॉल होती है, एक ओरोग्राफ ओरोग्राफी होती है और एक होती है हमारी साइक्लोन। अब इन्हें देखते हैं क्या क्या होती हैं। तो क्या होता है, हमारे सबसे पहले आती है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन क्या होता है, ये हमारा सी है, सी से क्या है, सन से हीट मिली, हीट मिलने से क्या होगा, इवापोरेट होके वो बादल बने, बादल ने क्या करी, परसिपिटेशन, बारिश करी, इसको कन्वेक्शन रेनफॉल बोलते हैं। सेकंड आती है हमारी ओरोग्राफी रेनफॉल। लेकिन क्या होता है, नॉर्मल हमारे लैंड वगैरह पे होते हैं, लेकिन माउंटेन में कुछ अलग तरीके से बारिश होती है, उसको बोला जाता है ओरोग्राफी रेनफॉल। और थर्ड होती है हमारी साइक्लोनिक रेनफॉल। साइक्लोनिक रेनफॉल किसे बोला जाता है, जो हमारे साइक्लोनिक रेनफॉल होते हैं, जब हमारे क्या होते हैं, यहाँ इधर देखो आप, जो साइक्लोनिक रेनफॉल होती है कैसे होती है, ये हाई प्रेशर लो प्रेशर, जहाँ पर हाई प्रेशर लो प्रेशर ये यहाँ से आ रहे हैं ना, ये लो प्रेशर इधर है, तो ये दोनों जहाँ मिलते हैं ना क्लाउड फॉर्म, तो वहाँ पर जोर से बारिश होती है, जहाँ पर तूफान वगैरह आ जाते हैं, इसे साइक्लोनिक रेनफॉल बोलते हैं। जो कि तूफान केदारनाथ में बाढ़ आई थी, वो किसकी वजह से आई थी, साइक्लोनिक रेनफॉल की वजह से आई थी। ये कुछ बातें आपको याद रखनी है। तो आपका यहीं तक था। Thank you for watching. If you are like our video then like, share and subscribe my channel.